हेलो फ्रेंड्स तो आज के वीडियो में आपको सेट चेप्टर का एक्सेसाइज 1.2 पढ़ाऊंगा जिसमें मैं पहला कोस्टन पढ़ता हूं पहला कोस्टन है विच अब दा फॉलविंग आर एक्जामपल ओफ नल सेट इसमें से जितना भी सेट का एक्जामपल दिया हो उस सेट जिसमें जो एलिमेंट है वो और नेचुरल नंबर आना चाहिए और वो होना चाहिए टू से लिच अगर और नेचुरल नंबर का अगर हम लोग बात करेंगे तो वह होगा 1357 और यह आगे तक जाएगा बट इसके बाद अगर देखें हैं कि यह सारे नंबर जो है वो से है कि नहीं तो इसारे नंबर वो नहीं होगा बिकाउज और नंबर जो होता है वो टू से नहीं होता है तो इसमें एक भी ऐलिमेंट नहीं आएगा इसलिए यह क्या होगा नल सेट उगा कि यह नल सेट है कि इसमें कौन-कौन सा नंबर आएगा 1 3 5 7 बट यह इसमें से 1 बिनियागा क्योंकि यह तू से डिविजेवल नहीं है अर आगे तक कोई भी संख्या कोई भी अलिमेंट नहीं आएगा तो यह जामपल होगा फिर कोस्osphon और यह infinite तक जाएगा बाट इसमें से अगर prime number को हम लोगों चूज करना है तो prime number इसमें से क्या होगा only two होगा यह prime number नहीं होगा कोई भी prime number नहीं होगा सिरफ two होगा वो prime number भी होगा और even भी होगा यह क्या होगा not null set यह null set नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर एक element आएगा और वह क्या है उसके बाद question number 3 है इसमें लिखा हुआ कि x जो है x is a natural number and x का जो value है x natural number होना चाहिए तो natural number में आएगा 1,2,3,4,5,6 यह infinite तक जाएगा but x का value है वह 7 से बड़ा होना चाहिए और 5 से छोटा 7 से बड़ा means 8 ,9 ,10 और 5 में 5 से छोटा means 4 ,3 ,2 यह सह 5 से छोटा ठीक है बट इसमें से से कोई number नहीं आएगा से बढ़ा जाएंगे तो कोई भी नंबर हम लोगों को नहीं मिलेगा तो यह क्या होगा यह एक्जाम्पल होगा नल जेट का मेरे यह दोनों एक एक अंदोनों में बढ़ें क्या है क्या इसमें एक गाल्जाम्पल होगा नेंट है है हमारा question 2 है which of the following set are finite और infinite हम लोंको सारे set में हम लोंको find करना कि कौन सा set finite का example है और कौन सा set infinite का है finite set उस set को बोलेंगे जिसमें जो element होगा number of element उसको count कर सकते या फिर अगर वन से 10 तक अगर set बोले 12345678 19 उसको count कर सकते इसमें exactly 10 ही number of element है उसको finite set बोलेंगे और जिस set में बहुत सारा number होगा उसको count question number two है one two three dot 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 यह इसमें तहीं नहीं हुआ है कि यह कहां तक यह number जाएगा one two three से वह कहां तक जाएगा तो यह क्या होगा infinite state का example होगा means यह कहीं तक भी जा सकता यह आगे तक infinite number of time बढ़ेगा तो यह infinite state का example होगा infinite state फिर next question है one two three dot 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 99 उसके बाद 100 यानि इसमें यहां पर दिया हुआ state का अंदर का जो element है वो one से start होगा और 100 तक जाएगा ठीक है तो यह finite state का example होगा वेकाओ इसमें जो number of element हो countable है one से 100 तक ही जाएगा तो यह finite state का example होगा finite state फिर next question है the state of positive integer greater than 100 means positive integer होना चाहिए और 100 से वह बड़ा होना चाहिए greater than 100 तो इसमें जैसे कि यह लोग माल लेते हैं 100 से बड़ा क्या होगा 101 यह positive number भी है और इंटीजर भी है positive integer है उसके बाद आएगा 102 103 और यह infinite तक जाएगा यह इसमें तहीं नहीं कहां तक इसको रुखना है इसलिए कि सेट का एग्जामपल होगा इन्फानाइट सेट का एग्जामपल होगा तो यह होगा तो 97 तक यह नंबर जाएगा इसका भी एक फिक्स नंबर होगा तो और infinite state समझ भाया होगा तो चलिए हम लोग next question को देखते तो next question है हमारा question number 3 state whether each of the following state is finite और infinite हम लोगो find करना है हम लोगो बताना है कि इसमें से जितना भी state का example है वो finite state का example है या फिर infinite का तो question number 2 में हम लोग पढ़ चुके है कि finite state किसे कहेंगे और infinite state किसे कहेंगे तो पढ़ते question number 3 का पहला example लिखावाद the state of lines which are parallel to the x-axis x-axis में जो भी line parallel होगा उसका state तो x-axis जो होगा यह है y-axis और इसमें जो ऐसे जाएगा सिधा उसको x-axis बोलेंगे जैसे यह होगा y-axis और यह होगा x-axis यह y है और यह x है तो x-axis का जो parallel line होगा उसका state बनाना है इस line का parallel यह वाला line का parallel हमको state बनाना तो इस line का parallel यह line हो सकता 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 इधर भी हो सकता यह infinite number of line हो सकते है तो यह कैसा example होगा यह infinite state का example होगा तो इनेक्स question है the state of letters in the English alphabet English alphabet में जितना भी letter है उसका state निग्लिजी आलफावेट में 26 लेटर है ए बी घृ। दी डौटटटटटट जैट तक ठीक है तो इसका भी एक कैसा सेट का और ग्जामपल होगा यह पाइनायच का एग्जामपल होगा क्योंकि इसमें जो भी नंबर लिटर हो आए वोग फिक्स है फिर next question है the sheet of numbers which are multiple of five वो ऐसा number जो five का multiple है तो five का multiple में होगा five ten fifteen twenty twenty five और यह infinite तक जाएगा यह कभी भी खतम नहीं होगा तो यह कैसा sheet का example होगा यह infinite sheet का example होगा question number three का फिर four number पे दिया हुआ है the sheet of animals living on the earth अर्थ में जितना भी number of element number of animals रहते हैं उनका सेट तो animals अर्थ में जैसे कि अर्थ है इसके अंदर बहुत सारे animals होगे उसको हम लोग count नहीं कर सकते हैं या फिर उसको हम लोग डिफाइन भी नहीं कर सकते हैं तो वह भी हुआ क्या infinite state का example होगा फिर question number five है तो वह ऐसा circle का set means यह मां लेजर एक circle है और इसका जो center वह 0,0 है तो वह ऐसा set the set of circle passing थर्थ और और जियरो कोमा जीरो से जो भी circle बनेगा उसका set तो 0,0 से circle कितना बन सकता है तो 0,0 से एक circle यह बन जिसका मालेचे radius 5 cm ऐसे बन सकता है जिसका डिफाइन नहीं किया गया है तो बहुत सारा सरकल बन सकता है जिसका रिडिएस क्या होगा इसका जीग तो इसमें इन फांव number of circle बन सकते हैं इसलिए यह जो question होगा- यह example होगा- infinite state का example होगा आए होगा समझ में आ रहा होगा यह question चलिए हमनों question number four को देखते है question number four है हमारा in the following state whether a equal to b or not हम लोगो find करना है कि जो भी यतना भी element है वह element number of element चाहिए और साथ इससाथ जो element है वो दोनों element exactly same होना चाहिए तो उस सेट को हम लोग फिल सेट बोलेंगे लाइक देश अगर एक के अंदर A B C D element है यानि चार element है तो B set के अंदर भी 4 element होना चाहिए यानि इसमें भी चारव है और ऑफ के साथ क्या होना चाहिए जो भी ऐलिमेंट और बीका एलिमेंट है दोनों एक्वल टू बी के बराबर होगा कोस्चन नमर 2 में है A equal to 4 a 12 सिंहीं इसमें 4 element है , House बूर है यहांपर 4 है है सो यहांपर समय लोग है, यहांपर 12 नहीं है तो यहांपर लोग आगे चेक नहीं करेंगे कीया , यहांपर 12 नहीं होगा , not equal to B ए और B दोनों से एकवल नहीं होग फिर कोस्चन नमबर अगर 3 देखेंगे तो A equal to 2, 4, 6, 8, 10 दिया हुआ है और B में state builder form में दिया हुआ तो इसका पहले हम लोग रोश्टर form में अगर निकालेंगे तो B equal to गया आएगा X is positive even integer and X को value है 10 के बराबर और 10 से कम होना चाहिए तो इसके अंदर आएगा positive even integer means 2 positive भी है even भी है integer भी है तो 2 होगा 4 होगा 6 होगा 8 होगा और 10 होगा 10 तक क्यों विकाओज यहाँ पर 10 के बराबर या 10 से कम बोला गया है तो B set के अंदर यह सारा 4 में हमारा दिया हुआ है A के अंदर लिखा हुआ है X is multiple of 10 तो A के अंदर अगर हम लोग exactly लिखेंगे तो 10 का multiple होता है 10 20 30 यह आगे तक जाएगा infinite number तक जाएगा फिर B के अंदर दिया हुआ 10 15 20 25 30 तो एक जखली अगर देखेंगे कि यहाँ पर 10 20 30 आ रहा है और यह आगे तक भी बढ़ रहा है बट यहाँ पर 15 11 जो कि यहाँ पर नहीं है 15 जो है वो 10 का multiple नहीं है तो इसलिए इसका answer होगा यह डाज नॉट इक्वल टो बी एक एकवल नहीं होगा तो चलिए कोस्टे नमर हम लोग 5 देखते है चलिए कोस्टे नमर 5 का हम लोग देखते है कोस्टे फाइफ है आर फॉल्विंग पेर ऑफ सेट्स इक्वल हम लोग को इसका B में है x is solution of x square plus 5 x plus 6 तो यह जो equation में जो भी solution होगा वो B के अंदर आएगा तो पहले हम लोग इस equation को solve करना है तो इसको करेंगे तो x square plus 3 x plus 2 x plus 6 equal to 0 means यह जो 5X को हम लोंग 2 भागों में define दिवाड कर दिये फिर यहां से अगर comma लेंगे x तो यहां आएगा x plus 3 यह वाला मेंसे फिर इस में से comma लेंगे 2 तो यहां पर आएगा x plus 3 और equal to 까v zero ठीक है फिर यह x plus 3 और x plus 3 को 1 में लिखेंगे x plus 3 और फिर x plus 2 हम लोग एक box में लिकेंगे एक x plus two equal to even 1997 बल्एक एक साइगा सब्नस्तीन प्रेक ऐगा धुए अच्छ इकडिकरव यह से दोनों अंदर पहले से दिए है two and three तो दोनों हमलों को दिखने में क्या लग रहा है equal नहीं है तो यह जो होगा ए वह not equal to होगा ठीक है यह पहला का solution होगा फिर हम लोग next question number two का solution देखेंगे तो पहले एक अंदर का element देखेंगे ठीक है तो एक अंदर का element क्या है x is a letter in the word follow तो follow जो word है उसका अंदर का सारा letter A के अंदर को लिखना है तो A के अंदर आईगा F फिर आएगा O फिर आएगा L दो बाद repeat नहीं करें उसके बाद को भी repeat नहीं करें यूंगि यह लिख चुके है उसके आई याउ आएगा टो यह एक अंदर आएगा पी आँदर दाएगा उस के बाद ऑढद आएगा टो कि आंदर जr एंट लोनों का जो वो सेम है इसलिए यहां पर दो लिशकते हैं आपर एक्वल को सेट होगा चलिए हम लोगा स्याइस के लास्ट को संडार है सेलैक्ट को सेट को फाइंड करना ठीक है तो पहला देखेंगे ऑकष्य एसाइट है जिसके अदर यह है एकजकली अलेमेंत है तु एक एकवल कोई सेट नहीं है हम लोगों कोई सेट ही फाइंड करना फिर देखेंगे बी बी में क्या है वन टू टू ट्री फॉर और भी कोई सीट के अंदर यहां पर हम लोग लिख सकते है उसके बाद हम लोग लोग देखेंगे कि और भी कोई गाल हे कि यह एप में नहीं है उसके बाद हम लोग C state को देखेंगे, C जो state है, उसमें 4 है, 8 है, 12 है, 14 है, 4, 8, 12, 14 और कोई भी state में नहीं है, तो इसको भी हम cancel कर देगे, उसके बाद हम लोग D state को देखेंगे, D में है 3, 1, 4, 2, तो D state जो है, वो B के एक्वाल है, इसलिए हम लोग पैले ही लिख चुके है, D equal to D, यह भी हो गया, complete, उसके बाद हम लोग E state को देखेंगे, जिसके अंदर element है, minus 1 and 1, अब चेक करेंगे कि और भी कोई ऐसा state है, जिसके अंदर minus 1 and 1 है, तो यहाँ पर हम लोग F में रखेंगे, तो F में नहीं है, उसके बाद अगर G में चेक करेंगे, तो G में है minus 1 and 1, यहाँ पर exactly same number of element है and same element भी है, तो इसमें यहाँ पर हम लोग लिख सकते है, E जो है, वो equal है किसके, G के, तो E equal to हो जाएगा state G, उसके बाद हम लोग देखेंगे, F को, तो F में है 0 and E, तो यहाँ पर देखेंगे, 0 and A कोई और भी state में है, तो 0 and A यहाँ पर भी नहीं, Element P है, यह दुनों same होगा, तो यह, हम लोग पहले लिखेंगे, फिर अगर हम लोग देखेंगे, H को तो H में 0 and 1 है, और भी कोई ऐसा element है, ञिसके अंदर 0 and 1 है, तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे और कोई ऐसा state नहीं है, जिसके अंदर 0 and 1 element है, तो यह भी, खत्म हो गया, उसके बाद हम लोग का finally answer यह मिला B जो है वो D के equal है and E जो set है वो G के equal है तो इस तरह से हमारा exercise 1.2 कंप्लीट होता है तो चलिए अब हम लोग मिलेंगे next video में